नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एन॰ एन॰ क्लासेस में। और दोस्तों, जैसा कि हमने कल शाम को जो लाइव सेशन किया था उत्तराखंड वन दरोगा मॉडल पेपर का, तो वही मॉडल पेपर मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर आया हूँ। तो आप इसे चाहें तो लगा सकते हैं। पचास प्रश्न इसमें हैं, पच्चीस प्रश्न Biology के हैं, पच्चीस प्रश्न एग्रीकल्चर के हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पे, कौन सा रोग वायरस से होता है? आपको बताना है कौन सा रोग वायरस यानी विषाणु से होता है। ऑप्शन फर्स्ट है एड्स, सेकंड है रेबीज, थर्ड है चेचक और फोर्थ है सभी। तो फटाफट बताइए। तो इसका आंसर होगा सभी, यानी कि एड्स, रेबीज, चेचक सभी, ये सभी रोग जो हैं ये वायरस से होते हैं। और वायरस से होने वाले सभी रोग और वायरस क्या होता है, इसके लिए आप हमारी पिछली वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने बताया है। अगला प्रश्न है, वायरस किसके बने होते हैं? तो ऑप्शन फर्स्ट है प्रोटीन, सेकंड है डीएनए, थर्ड है न्यूक्लियोप्रोटीन और फोर्थ है आरएनए। तो देखिए वायरस किसके बने होते हैं? तो वायरस बने होते हैं न्यूक्लियोप्रोटीन के, यानी कि वायरस में केवल प्रोटीन और डीएनए या आरएनए होता है और कंबाइंड रूप से इस जो कॉम्बिनेशन को न्यूक्लियोप्रोटीन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता कौन है? ऑप्शन फर्स्ट है लुई पास्चर, सेकंड है स्टीफन हेल्स, थर्ड है एडवर्ड जेनर, फोर्थ है फ्रांसिस गाल्टन। तो द फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी है लुई पास्चर। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे, भारत में हरित क्रांति का जनक कौन है? भारत में हरित क्रांति का जनक कौन है? ऑप्शन फर्स्ट है नॉर्मन बोरलॉग, सेकंड है स्वामीनाथन, थर्ड है वर्गीज कुरियन, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा एम एस स्वामीनाथन। तो देखिए विश्व स्तर पे नॉर्मन ई बोरलॉग है और भारत में अगर पूछा जाए तो एम एस स्वामीनाथन है, और जबकि जो थर्ड ऑप्शन वर्गीज कुरियन है ये श्वेत क्रांति के जनक हैं। अगला प्रश्न है, रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक की पुस्तक का नाम है। ऑप्शन फर्स्ट है जंतु इतिहास, सेकंड है माइक्रोग्राफिया, थर्ड है वनस्पति इतिहास, फोर्थ है नेचुरल हिस्ट्री। तो देखिए रॉबर्ट हुक की जो पुस्तक है वो है माइक्रोग्राफिया। इसमें ही इन्होंने सबसे पहले सेल का वर्णन किया था या सेल के बारे में लिखा था, यानी कोशिका के बारे में जो है विवरण दिया था। अगला प्रश्न है, यूकैरियोटिक कोशिका में कितने प्रकार के आरएनए होते हैं? ये आरएनए नहीं है, आरएनए होते हैं। तो ऑप्शन आपके सामने है sixty S, seventy S, third है एटी एस और फोर्थ है फिफ्टी फाइव एस। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा एटी एस। अगला है, कोशिका भित्ति कोशिका विभाजन की किस अवस्था में बनती है? ऑप्शन फर्स्ट है मेटाफेज, सेकंड है प्रोफेज, थर्ड है टीलोफेज और फोर्थ है कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा टीलोफेज, जिसे अंत्यावस्था भी कहते हैं या अंतावस्था भी आप इसे बोल सकते हो, अंतावस्था यानी जो लास्ट फेज होता है। फिर है जीव द्रव्य में किस तत्व की मात्रा सर्वाधिक होती है? ऑप्शन फर्स्ट है ऑक्सीजन, सेकंड है कार्बन, थर्ड है हाइड्रोजन, फोर्थ है नाइट्रोजन। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑक्सीजन, यानी प्रोटोप्लाज्म में कौन सा एलिमेंट सबसे ज़्यादा होता है तो वो होता है ऑक्सीजन, और फिर ऑक्सीजन के बाद होता है कार्बन डाइऑक्साइड, माफ़ कीजिए कार्बन, थर्ड है हाइड्रोजन और फोर्थ है नाइट्रोजन। तो पहले नंबर पे ऑक्सीजन और सबसे कम नाइट्रोजन, लगभग लगभग 65%। अगला प्रश्न है, केंद्रिका की खोज किसने की थी? आपको बताना है न्यूक्लियोलस की खोज किसने की थी। न्यूक्लिक, न्यूक्लियस अलग है, न्यूक्लियोलस अलग है, ध्यान दीजिए, केंद्रक अलग है, केंद्रिका अलग है। तो केंद्रिका की खोज की थी फोंटाना ने, जबकि जो केंद्रक है न्यूक्लियस उसकी खोज की रॉबर्ट ब्राउन ने। अगला है, गुणसूत्र के अंतिम छोर को क्या कहा जाता है? ऑप्शन फर्स्ट है सैटेलाइट, सेकंड है सेंट्रोमेयर, थर्ड है टीलोमेयर और फोर्थ है पोलर। तो सैटेलाइट यानी क्रोमोसोम जो होता है गुणसूत्र, उसका जो अंतिम छोर होता है उसे कहते हैं टीलोमियर। फिर है आरएनए डीएनए से किसकी उपस्थिति के कारण अलग होता है? तो ऑप्शन फर्स्ट है एडिनिन, सेकंड है थाइमिन, थर्ड है ग्वानिन और फोर्थ है यूरेसिल। तो इसका आंसर होगा यूरेसिल। देखिए डीएनए में होता है एडिनिन के साथ थाइमिन, जबकि आरएनए में एडिनिन के साथ यूरेसिल होता है। तो ध्यान रखिएगा आंसर क्या होगा, यूरेसिल, यानी आरएनए में यूरेसिल होता है, डीएनए में यूरेसिल नहीं होता। अगला है कोशिका का कंकाल तंत्र कहलाता है, the skeleton system of cell. तो ऑप्शन फर्स्ट है गोल्जी का है, गोल्जी बॉडी, सेकंड है ईआर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, थर्ड है राइबोसोम, फोर्थ है प्लास्टिड लवक। तो इसका आंसर होगा ईआर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अगला है मिर्च में लाल रंग का कारण है। तो ऑप्शन फर्स्ट है एंथोसाइनिन, सेकंड है कैरोटीन, थर्ड है जेंथोफिल और फोर्थ है कैप्सेंथिन। तो इसका आंसर होगा कैप्सेंथिन। अगला क्वेश्चन है जंतुओं में वसा उपापचय का कार्य कौन करता है, यानी फैट मेटाबॉलिज्म का कार्य कौन करता है एनिमल और प्लांट में? तो ऑप्शन आपके सामने है परऑक्सीसोम, सेकंड है गोल्जी का है, थर्ड है लाइसोसोम और फोर्थ है माइक्रोबॉडीज। तो इसका आंसर होगा परऑक्सीसोम, यानी फैट मेटाबॉलिज्म का जो काम है वो परऑक्सीसोम का है।
फिर है रक्षक कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? रक्षक कोशिकाओं का मतलब होता है गार्ड सेल्स। तो गार्ड सेल्स कहाँ पाई जाती हैं? ऑप्शन फर्स्ट है जड़, सेकंड है तना, थर्ड पत्ती, फोर्थ है फूल। तो इसका आंसर होगा पत्ती, यानी गार्ड सेल्स आपकी कहाँ होती हैं? पत्तियों में पाई जाती हैं। अब एग्रीकल्चर के क्वेश्चन हैं। तो पहला प्रश्न है, एग्रीकल्चर किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन फर्स्ट है लैटिन, सेकंड है ग्रीक, थर्ड है यूरोपीय और फोर्थ है कोई नहीं। तो आंसर होगा लैटिन। फिर है भारतीय सस्य विज्ञान के जनक कौन है? ऑप्शन फर्स्ट है पीटर डर्कसन जी, सेकंड है वर्गीज कुरियन, थर्ड है स्वामीनाथन और फोर्थ है बोरलॉग। तो इसका आंसर होगा पीटर डेक्रेसन जी। नेक्स्ट है शॉर्ट डेज क्रॉप्स कौन सी कहलाती हैं? तो ऑप्शन फर्स्ट है खरीफ, सेकंड है रबी, थर्ड है जायद और फोर्थ है ए एंड सी बोथ। तो देखिए इसका आंसर होगा खरीफ। शॉर्ट डेज क्रॉप्स कहलाती हैं खरीफ और लॉन्ग डे क्रॉप्स कौन कहलाएंगी? रबी। नेक्स्ट है निम्न में कौन सी हरी खाद की फसल है? ऑप्शन फर्स्ट है धान, सेकंड है मटर, थर्ड है बरसीम और फोर्थ है कपास। तो इसका आंसर होगा बरसीम। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बरसीम बहुत बार पूछ लेता है, हरी खाद की फसल कौन सी है, बहुत अच्छी होती है ये हरी खाद के लिए। फिर है कौन सी फसल अंतर्वर्ती फसल है, यानी कैच यानी इमरजेंसी क्रॉप, ऐसी क्रॉप्स होती हैं जब कभी मुख्य फसल खराब हो जाए तो उसके स्थान पे अगली ऋतु को पकड़ने के लिए हम जिस फसल को बोते हैं उसे कहा जाता है अंतर्वर्ती फसल या कैच या इमरजेंसी क्रॉप। तो ऑप्शन आपके सामने है धान, सेकंड गेहूं, थर्ड मक्का, फोर्थ प्याज। तो इसका आंसर होगा प्याज। फिर है कपास किस कुल का पौधा है? आपको फैमिली बतानी है कॉटन की। तो ऑप्शन फर्स्ट है सोलेनेसी, सेकंड क्रूसीफेरी, थर्ड मालवेसी और फोर्थ है ग्रेमिनी। तो देखिए जो कपास है ये मालवेसी कुल का पौधा है। किसका है? मालवेसी। अगला है भारत में सबसे सबसे सस्य गहनता कितनी प्रतिशत है? सबसे नहीं है, दरअसल भारत में सस्य गहनता कितनी प्रतिशत है, क्वेश्चन ये है। तो ऑप्शन फर्स्ट है 138, सेकंड 140, थर्ड है 200 और फोर्थ है 300। तो आंसर होगा 138%। फिर है डेपोग विधि किस फसल से संबंधित है? तो डेपोग विधि किस फसल से संबंधित है? ऑप्शन फर्स्ट है धान, सेकंड है गेहूं, थर्ड है तंबाकू, फोर्थ है कपास। तो डेपोग विधि जो है वो धान से संबंधित है, यानी जो नर्सरी उगाई जाती है धान की रोपाई के लिए उस विधि को डेपोग विधि कहते हैं। और ये विधि जापान और फिलीपींस से यहाँ इंडिया में आई है, वहाँ बहुत ज़्यादा प्रचलित है ये।
फिर है हरित क्रांति में प्रयोग किया गया गेहूं कौन सा था? आपको प्रजाति बतानी है गेहूं की जो हरित क्रांति में प्रयोग की गई थी। तो ऑप्शन फर्स्ट है Aditya, second Sonara, third Bhaskar, fourth है राज थ्री जीरो सेवन सेवन। तो इसका आंसर होगा सोनारा और इसका पूरा नाम है सोनारा सिक्सटी फोर, ध्यान रखिए सोनारा सिक्सटी फोर। फिर है अनाजों की रानी किस को कहा जाता है? ऑप्शन फर्स्ट है मक्का, सेकंड बाजरा, थर्ड है धान, फोर्थ है रागी। अनाजों की रानी, तो देखिए अनाजों की रानी कहा जाता है मक्का को, क्योंकि इसमें सबसे सबसे ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है, लगभग सेवेंटी नाइन परसेंट। देखिए जितने इसमें प्रश्न है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं आए हैं ये, तो ध्यान रखिएगा। अगला है हरित बाल एवं अरगट रोग किस फसल के हैं? ऑप्शन फर्स्ट है ज्वार, सेकंड है बाजरा, थर्ड मक्का, फोर्थ तंबाकू। तो हरित बाल एवं अरगट रोग बाजरा के हैं। देखिए और इसमें अधिकतर क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आ चुके हैं, तो ध्यान रखिए, याद कर लीजिए इन्हें। और साथ ही साथ अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइए और देखिए वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास हमारा कंटेंट पहुंच पाए। फिर है एक व्यक्ति को प्रतिदिन कितनी दाल की आवश्यकता होती है? ऑप्शन फर्स्ट है एक सौ तीन ग्राम, सेकंड है एक सौ चार ग्राम, फोर्थ है एक सौ पाँच ग्राम और थर्ड है एक सौ पाँच ग्राम और फोर्थ है वन ज़ीरो नाइन ग्राम। तो इसका आंसर होगा एक सौ चार ग्राम। फिर है मालवीय चमत्कार किसकी एक किस्म है? तो फर्स्ट है चना, सेकंड मटर, थर्ड अरहर, फोर्थ है सोयाबीन। तो मालवीय चमत्कार जो है अरहर की एक किस्म है यानी प्रजाति है। फिर है सोयाबीन में कितने प्रतिशत प्रोटीन होता है? ऑप्शन फर्स्ट है चालीस, सेकंड है फोर्टी फाइव, थर्ड है फिफ्टी और फोर्थ है फोर्टी टू। तो सोयाबीन में जो है पैंतालीस प्रतिशत तक प्रोटीन होता है, जबकि बीस से बाईस परसेंट ऑयल होता है। ध्यान रखिएगा, आ सकता है क्वेश्चन। फिर है सरसों के तेल में तीखापन का कारण क्या है? तो ऑप्शन आपके सामने है, चारों ऑप्शन आप देख लीजिए। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आइसोथायोसाइनेट बी। फिर है राष्ट्रीय बागवानी मिशन किस पंचवर्षीय योजना में लागू की गई? तो ऑप्शन आपके सामने है दसवीं पंचवर्षीय योजना, सेकंड है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, थर्ड है बारहवीं पंचवर्षीय योजना और फोर्थ है तेरहवीं पंचवर्षीय योजना। तो इसका आंसर होगा दसवीं पंचवर्षीय योजना। और यह जो मिशन लागू हुआ था ये हुआ था मई दो हज़ार पाँच और ये प्रश्न आ चुका है। फिर है संसार में किस फसल का उत्पादन तथा क्षेत्रफल सर्वाधिक है? ऑप्शन फर्स्ट है गेहूं, सेकंड मक्का, थर्ड आलू, फोर्थ धान। तो इसका जो आंसर होगा वह होगा धान, यानी विश्व में सबसे ज़्यादा जो फसल उगाई जाती है वो धान उगाई जाती है, उत्पादन में भी और क्षेत्रफल के आधार पर भी, यानी बाई एरिया भी और बाई प्रोडक्शन भी। तो ध्यान ध्यान रखना आपको। फिर है फलों की रानी किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है आम, लीची, चीकू या नाशपाती। तो इसका आंसर होगा लीची।
फिर है क्यूरिंग किस फसल में होती है? ऑप्शन आपके सामने है कपास, चाय, तंबाकू या जूट। तो इसका आंसर होगा तंबाकू। फिर है सर्वाधिक फूल उत्पादन करने वाला देश है। ऑप्शन है इजराइल, इंग्लैंड, जर्मनी या नीदरलैंड। तो आंसर होगा नीदरलैंड। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं ये। फिर है लहसुन में विशिष्ट गंध का कारण कौन सा यौगिक है? फर्स्ट है क्लोरो, सेकंड है फ्लोरो, थर्ड है सल्फर और फोर्थ है ब्रोमीन। तो इसका आंसर होगा सल्फर यौगिक। अगला है पके हुए अंगूरों में होता है ग्लूकोज या फ्रक्टोज या गैलेक्टोज या सुक्रोज। तो फटाफट आंसर बताइए। तो इसका आंसर होगा ग्लूकोज। फिर है अल्फा अल्फा क्या है? ऑप्शन है फसल या घास या पेड़ या जीव। तो आंसर होगा ग्रास, यानी एक घास है अल्फा अल्फा। फिर है मक्के की खेती की जा सकती है, यानी जो मक्का होता है आप उस उसे किस ऋतु में उगा सकते हो? ऑप्शन है खरीफ या रबी या जायद या फिर साल भर। तो इसका आंसर होगा साल भर, यानी मक्का एक ऐसी फसल है जिसे आप साल भर कभी भी उगा सकते हो। फिर है खाद्य प्रसंस्करण के जनक हैं, यानी who is the father of food processing. तो ऑप्शन आपके सामने है Louis Pasteur, second Nicolas Appert, third है थॉमस सेडिंगटन, फोर्थ है विलियम अंडरवुड। तो आंसर होगा निकोलस एपार्ट। फिर है वृद्ध होने की प्रक्रिया का अध्ययन, the study of old age science. तो आपको बताना है कौन सा है। तो फर्स्ट है जेरेंटोलॉजी, सेकंड है एथेनोलॉजी, थर्ड है Biology और फोर्थ है एंथ्रोपोलॉजी। तो इसका आंसर होगा जेरेंटोलॉजी। तो वृद्ध होने की प्रक्रिया का अध्ययन क्या कहलाता है? जेरेंटोलॉजी। फिर है विश्व की पहली प्रतिजैविक, जिसे कहते हैं एंटीबायोटिक, द फर्स्ट एंटीबायोटिक किससे बनाई गई थी? ऑप्शन आपके सामने है बैक्टीरिया, वायरस, फंगी और चौथा ऑप्शन भी मैंने बैक्टीरिया ही डाला है, यानी जीवाणु। तो आप फटाफट बताइए। तो इसका आंसर होगा कवक। तो देखिए विश्व की सबसे पहली जो प्रतिजैविक एंटीबायोटिक थी वो पेनिसिलिन बनाई गई थी, पेनिसिलियम नोनेटम नामक कवक से। अगला प्रश्न है कार्क किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो ऑप्शन आपके सामने है क्वैकर्स, दूसरा सेड्रस, थर्ड है डलबर्जिया और फोर्थ है आर्जीमोन। तो कार्क जो प्राप्त होता है वो होता है क्वैकर्स से। तो देखिए जो पुरानी बोतलें होती थी उनमें एक ढक्कन टाइप का लगाई जाती है, लकड़ी का एक टुकड़ा सा वाइट कलर का ढक्कन के लिए प्रयोग होता है ये, उसे ही उसे ही कार्क कहा जाता है। और इसी पे ही जो रॉबर्ट हुक थे उन्होंने सेल की खोज की थी, कोशिका की खोज।
फिर है लाइकेन क्या है? ऑप्शन है परजीवी, सेकंड रसायन पोषी, थर्ड है डीकम्पोजर यानी अपघटक, और फोर्थ है सहजीवी जिसे कहते हैं सिम्बायोसिस। तो देखिए लाइकेन जो है एक सहजीवन है, एक सिम्बायोसिस का एग्जाम्पल है, और यह एक कवक और शैवाल के बीच में होता है, एक फंगी और एल्गी के बीच में होता है, और ये जो एयर पॉल्यूशन है उसके बहुत अच्छे इंडिकेटर्स होते हैं, यानी वायु प्रदूषण के बहुत अच्छे सूचक होते हैं। फिर है किस पौधे के फल भूमि के नीचे पाए जाते हैं? ऑप्शन है आलू, सेकंड मूंगफली, थर्ड प्याज, फोर्थ चुकंदर। तो इसका आंसर होगा मूंगफली, जिसे कहते हैं ग्राउंड नट। फिर है मनुष्य में कुल कितनी पेशियां होती हैं? आपको बतानी है कि मनुष्य में कुल कितनी मसल्स होती हैं। मसल्स यहाँ पूछी जा रही है, तो देख देखिए इसका आंसर जो होगा वो होगा सिक्स थर्टी नाइन। देखिए टोटल मसल्स होती है सिक्स थर्टी नाइन, और जो ट्वेंटी फोर है जिसमें आप कंफ्यूज हो रहे होंगे ये होती है पसलियाँ, जिन्हें हम कहते हैं रिब्स। फिर है प्रकाश संश्लेषण सबसे कम किस प्रकाश में होता है? यानी फोटोसिंथेसिस बताना आपको कि सबसे कम किस लाइट में होता है। तो ऑप्शन आपके सामने है, इसके लिए मैं एक ट्रिक भी बता देता हूँ आपको। लिखना है आर बी जी। तो देखिए रेड, आर से रेड हो गया, बी से ब्लू हो गया, जी से ग्रीन हो गया। तो सबसे ज़्यादा होता है रेड में, ठीक है, और सबसे कम होगा हरे में यानी ग्रीन में। तो यहाँ क्या पूछा जा रहा है, प्रकाश संश्लेषण सबसे कम किस प्रकाश में होता है? तो ये हरे रंग के प्रकाश में सबसे कम होता है। और रीज़न ये है क्योंकि देखिए हर आपको पता है प्रकाश संश्लेषण पत्तियों में होता है और पत्तियों का रंग भी हरा ही है। हरा किस वजह से? क्लोरोफिल की वजह से, इसीलिए वहाँ पे सबसे कम प्रकाश संश्लेषण होगा किसमें? ग्रीन लाइट में। अगला है लिगामेंट किसको जोड़ता है? आपको बताना है लिगामेंट किसको जोड़ता है। तो ऑप्शन है हड्डी से मसल यानी बोन से मसल, सेकंड है मसल से मसल को, थर्ड है बोन टू बोन, और फोर्थ है सभी। तो लिगामेंट जोड़ेगा हड्डी से हड्डी यानी बोन से बोन। लिगामेंट का मतलब होता है एक तरह का ग्रीस। तो जहाँ पे दो हड्डियाँ मिलती हैं या जुड़ती हैं वहाँ पे फ्रैक्शन ना हो, इसके लिए हमारे पास ह्यूमन बॉडी में एक नेचुरल जो है स्नायु होता है जिसे लिगामेंट कहते हैं, तो वो हड्डी से हड्डी को जोड़ता है। अगला है टेंडन जिसे कंडरा कहते हैं, किसको जोड़ती है? ऑप्शन आपके सामने है पेशी से हड्डी, सेकंड हड्डी से हड्डी, थर्ड है पेशी से पेशी, फोर्थ है सभी। तो देखिए टेंडन यानी कंडरा ये जोड़ेगी पेशी से हड्डी, और ये रबड़ जैसी स्ट्रक्चर होती है, रबड़ लाइक स्ट्रक्चर जो आपकी हड्डी और मसल्स को एक साथ जोड़े रखती है। और फिर है हमारा आज का लास्ट प्रश्न, रुधिर कैसा ऊतक है? ऑप्शन आपके सामने है उपकला, सेकंड संयोजी, थर्ड तंत्रिका, फोर्थ पेशी, यानी एपिथेलियल है या कनेक्टिव है या नर्वस है या फिर मस्कुलर है। तो इसका आंसर होगा संयोजी, यानी रुधिर यानी ब्लड हमारा एक लिक्विड लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है। तो देखिए दोस्तों ये हमारा पचास प्रश्नों का आज प्रैक्टिस सेट था। ऐसा ही प्रैक्टिस सेट मैं अब अगले आपको एक दो दिन में दे दूंगा। अगर आपको ये पसंद आया हो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।